जय हिंद। देखिए, share Market से पैसा कमाने के लिए दो चीज़ों का होना बहुत ज़रूरी है, एक सही स्टॉक चुनाव करने का ढंग और दूसरा पेशेंस। जी, पेशेंस होगा तभी आप उस स्टॉक में या किसी भी स्टॉक में पैसा बना पाइएगा, वरना पूरा पैसा गंवा भी दीजिएगा। इस वीडियो में मैं आपको Adani green energy limited company के बारे में बताऊंगा, जिसने बेहद कम समय में अपने निवेशकों को शानदार रिटर्न दिया है, अर्थात मालामाल कर दिया है। यह वीडियो आपके लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। जब आप वीडियो देखेंगे तो आपको मज़ा भी आएगा और मोटिवेशन भी मिलेगा। तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। यार मैं बोलता नहीं हूँ और आप करते नहीं है, लाइक करने के पैसे थोड़े ना लगते हैं, कर दिया करो। आइए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि यह जो Adani green energy limited company काम क्या करती है। नाम से आपको स्पष्ट है कि कंपनी पावर सेक्टर की कंपनी है, सोलर और वान टर्बाइन से बिजली पैदा करती है और आने वाले समय में यह रिन्यूएबल energy के सेक्टर में भी कदम रखते हुए, अर्थात उस सेक्टर में कामकाज करते हुए दिख सकती है। अब आइए देखते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कंपनी का मार्केट कैप। मार्केट कैप है 3,20,000 करोड़। अब 3,20,000 करोड़ अर्थात यह कंपनी लार्ज कैप कंपनी है और चूंकि अडानी सेक्टर की कंपनी है तो जाहिर सी बात है मार्केट कैप काफ़ी बड़ा होगा। share price देखिए 2050 रुपये इस कंपनी का share प्राइस है और हाई लगा चुका है 2050 रुपया। अब आप यहाँ ध्यान देंगे कि share प्राइस जितना है उतना ही हाई भी लगाया है। इसका मतलब अभी इस कंपनी का share price all time high पर है। मार्केट इतना बियरिश जा रहा है, डाउन हो रहा है, उतार चढ़ाव आ रहा है, लेकिन कंपनी का share प्राइस है कि रॉकेट की तरह आसमान में भागते जा रहा है। आइए थोड़ा सा आपको प्राइस मोमेंट बताता हूँ कि कंपनी का share प्राइस कब कब कितना कितना रहा, इसमें आपको मजा आएगा। समझिए, जून 2018 में इस कंपनी का share प्राइस था 29 रुपया 45 पैसा, अर्थात करीब करीब 30 रुपया जून 2018 में। और अगले साल देखिए नवंबर 2019 में कंपनी का share प्राइस बढ़कर हुआ 100 रुपया, अर्थात साल भर से भी अधिक समय लग गए कंपनी के share प्राइस को 30 रुपया से 100 रुपया होने में। साल भर से अधिक समय में सिर्फ 70 रुपया बढ़ा इस कंपनी का share प्राइस। लेकिन वहीं जब आप एक साल और बात देखेंगे तो नवंबर 2020 में इस कंपनी का share प्राइस 1000 रुपया बढ़कर हो चुका था, अर्थात एक साल में 10 गुना रिटर्न इस शेयर ने, स्टॉक ने दिया। और फरवरी 2022 तक की बात करें, अभी जो चल रहा है, तो देखेंगे कंपनी का share प्राइस 2050 रुपया है। मतलब एक चीज़ तो स्पष्ट है कि इसमें जितना लंबी अवधि तक लोगों ने समय दिया उनको रिटर्न उतना तगड़ा मिला। रिटर्न कब कब कितना मिला यहाँ मैं आपको बताता हूँ। यहाँ आप ध्यान देंगे, 5 दिन में इस कंपनी ने 10% का रिटर्न दिया है, सिर्फ 5 दिन में। और जनवरी फरवरी, मतलब अभी जो माह चल रहा है, अगर आपने जनवरी शुरू में रुपये लगाया होता तो इस एक माह में कंपनी ने अभी तक 52% का शानदार रिटर्न दिया है। 6 माह में बात करें तो 6 माह में देखेंगे कंपनी ने 120% का रिटर्न दिया है। और अगर लिस्टिंग से लेकर अब तक की बात करें तो 6800% का शानदार रिटर्न दिया है। इतना तगड़ा रिटर्न आपको कहाँ मिलता है? सिर्फ स्टॉक मार्केट में मिलता है, वो भी जब आप क्वालिटी स्टॉक चुनकर उसमें बने रहते हैं तब। अब आइए, मेरा एक फेवरेट एग्जाम्पल होता है हर एक इस तरह की जब मैं वीडियो बनाता हूँ तो उसमें बताता हूँ कि अगर आपने 1 लाख रुपया लगाया होता तो अब तक कितने बन गए होते हैं। तो समझेंगे, 5 दिन पहले अगर आपने इस स्टॉक में 1 लाख रुपया लगाया होता तो अब तक आपके 1,10,000 रुपये बन चुके होते सिर्फ 5 दिन में।
और वहीं अगर एक माह पहले अर्थात इस साल के शुरू में, जनवरी के शुरू में 1 लाख रुपए आपने लगाए होते हैं तो वो अब तक 1,52,000 रुपये बन चुके होते हैं। तथा 6 माह पहले अगर किसी व्यक्ति ने इसमें 1 लाख रुपये लगाया होता तो अब तक 2,20,000 रुपये बन चुके होते हैं। और अगर लिस्टिंग से लेकर अब तक बात करें, जब इस कंपनी का आईपीओ आया था उस समय बहुत सारे लोगों ने अप्लाई किया था या बहुत सारे लोग आईपीओ के लिस्टिंग होने के बाद उस कंपनी के शेयर खरीद लेते हैं, तो उन लोगों ने अगर 1 लाख रुपए लगाए होते तो वो अब तक 69 लाख यानी कि 69 लाख रुपए बन चुके होते हैं। कहने का मतलब है कि इसमें जितनी लंबी अवधि तक लोगों ने रुपये लगा कर छोड़ा या जितना लंबा समय दिया, रिटर्न भी उनको उतना ही तगड़ा मिला। तो एक बात तो स्पष्ट है कि आप जितना लंबी अवधि के लिए share Market में आइएगा उतना ज़्यादा रुपया लेकर जाइएगा। आइए समझते हैं इसमें आगे और क्या हो सकता है इस कंपनी में। जानकार बताते हैं कि आगे भी इस कंपनी में बुलिश ट्रेंड बने रहने की संभावना है। मार्केट के उतार चढ़ाव के बावजूद कंपनी रॉकेट की रफ्तार से भी आगे की तरफ बढ़ता ही रहेगा। IIFL securities का कहना है कि कंपनी का share प्राइस जल्दी 2400 रुपये के आसपास जाने को दिख सकता है और इस साल के लास्ट तक, जब यह साल खत्म होगा तब तक कंपनी का share प्राइस 3000 रुपये को भी पार कर चुका रहेगा, ऐसी संभावना है IIFL securities के द्वारा। और जाहिर सी बात है, जिस तरह से कंपनी रिटर्न दे रहा है, हो सकता है बहुत प्रबल संभावना है कि साल के लास्ट होने के बाद कंपनी का share प्राइस 3000 रुपये को पार कर जाए। तो जानकार कहते हैं कि अगर आप इस कंपनी मीडियम और लॉन्ग टर्म के नजरिए से इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आगे भी आपको तगड़ा रिटर्न मिलने की उम्मीद है। क्योंकि आप ही देखिए ना, यहाँ जो लोग सिर्फ 5 दिन के लिए इन्वेस्टमेंट किए होंगे वो 10% रिटर्न लेकर निकले होंगे, लेकिन जो लोग एक माह तक रुके होंगे वो 52% रिटर्न लेकर निकले होंगे। तो जाहिर सी बात है, अगर आप इसमें शॉर्ट टर्म के लिए आते हैं तो ज़्यादा मुनाफा नहीं होगा, किसी भी कंपनी में नहीं होगा। और किसी भी कंपनी में आपको आना है, सिर्फ यही नहीं, बहुत सारी इसके अलावा भी कंपनी है। लॉन्ग टर्म नजरिए से आइए, शेयर खरीदिए और दवा के पैसे छापिए, कोई दिक्कत नहीं है। उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, इंटरेस्टिंग लगी होगी। अगर मन में कोई सवाल है तो मुझसे पूछिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।